Gyan Jyoti ITI Churu और मैं आपका प्रैक्टिकल एवं थ्योरी का टीचर पंकज। प्यारे विद्यार्थियों, आज हम पढ़ेंगे डीसी थ्योरी, DC SUPPLY के बारे में आपको मैं जानकारी दूंगा। ठीक है, DC SUPPLY, DC तथा एसी में क्या-क्या गुण होते हैं, डीसी के बजाय एसी में क्या गुण होते हैं, एसी के बजाय डीसी में क्या गुण होते हैं। तो सर्वप्रथम हम क्या जानेंगे, डीसी तथा एसी SUPPLY में क्या-क्या, अ, अंतर होता है। ठीक है, अब बात करते हैं हम पहले एसी की। तो एसी की क्या परिभाषा होती है, एसी का क्या होता है, इसका मान, इसका मान, मान व दिशा समय, मान व दिशा समय के अनुसार बदलते रहते हैं, के अनुसार बदलते रहते हैं। आपने देखा होगा कि एसी सप्लाई, SUPPLY है वो अल्टरनेटर के द्वारा हमें प्राप्त होती है। तो अल्टरनेटर में क्या लगा होता है, स्लिप रिंग लगी होती है। तो इसका, इसकी सामान्य परिभाषा यही है एसी SUPPLY की कि इसका मान व दिशा समय के अनुसार बदलते रहते हैं। ठीक है, तो एसी की परिभाषा ये, ये हो गई कि साधारण सी परिभाषा है कि इसका मान व दिशा समय के अनुसार बदलते रहते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं DC SUPPLY की परिभाषा। ठीक है, तो प्यारे विद्यार्थियों अब बात करते हैं हमें डीसी की। ठीक है, तो डीसी में क्या होता है, इसका मान व दिशा, इसका मान व दिशा समय के अनुसार नहीं बदलता, नहीं बदलता है। तो सामान्य परिभाषा दोनों की ये हो गई। अब एसी में तो आपने देखा होगा कि इसका मान व दिशा समय के अनुसार बदलते रहते हैं, यानी एक सेकंड में 50 बार पचास राउंड मारती रहती है एसी। डीसी की बात करें तो इसका मान व दिशा समय के अनुसार नहीं बदलता, यानी डीसी की सामान्य भाषा यही है कि डायरेक्ट करंट, डायरेक्ट करंट, ठीक है, इसका मान व दिशा कभी भी बदलते नहीं है, ये एक समान दिशा में चलती रहती है, ठीक है। अब बात करते हैं डीसी का उत्पादन कितने वोल्टेज तक किया जा सकता है। तो इसका अर्थ यह है कि डीसी का उत्पादन, उत्पादन डीसी का 650 वोल्ट से अधिक, अधिक नहीं किया जा सकता है। ओके, तो डीसी का उत्पादन है वो 650 वोल्ट से अधिक नहीं किया जा सकता। ओके, अब बात करते हैं एसी का, एसी सप्लाई का उत्पादन, उत्पादन की क्षमता कितने किया जा सकता है, कितना किया जा सकता है कि एसी की, एसी का जो वोल्टेज सप्लाई है वो कितने वोल्टेज तक उत्पादन की जा सकती है, एसी सप्लाई कितने वोल्टेज तक उत्पादन की जा सकती है। तो इसका आंसर ये है कि 33 केवीए तक या इससे या इससे अधिक वोल्टेज उत्पादित, अधिकाधिक वोल्टेज उत्पादित, वोल्टेज उत्पादित किए जा सकते हैं, ठीक है, किए जा सकता है। तो आपको पता होना चाहिए कि डीसी की वोल्टेज कितने उत्प-, कितने वोल्टेज तक उत्पादित किया जा सकता है और एसी के कितने वोल्टेज तक उत्पादित किया जा सकता है। तो एसी में तो हो गया, डीसी में तो हो गया आपका 650 वोल्टेज और आपका एसी सप्लाई में हो गई 33 केवीए तक या इससे अधिकाधिक वोल्टेज उत्पादित किया जा सकता है।
अब बात करते हैं डीसी तथा एसी सप्लाई में वोल्टेज टर्मिनलों की बात करते हैं कि भाई डीसी में कितने वोल्टेज टर्मिनल होते हैं, एसी में कितने वोल्टेज टर्मिनल होते हैं, इसकी बात करते हैं। तो डीसी, पहले एसी की बात कर लेते हैं, ठीक है, एसी के लिख रहे थे तो एसी की बात कर लेते हैं। एसी, एसी में voltage terminal, voltage terminal three phase, three phase या आर वाई बी फेजों में विभक्त किया गया है, विभक्त किया गया है, किया गया है। तो हम बात करते हैं एसी के वोल्टेज टर्मिनलों की। तो एसी में टर्मिनलों की संख्या तीन होती है, आर वाई बी, ठीक है, फेजों में विभक्त किया गया है। ओके, तो साथ में आर वाई बी के साथ में न्यूट्रल अर्थात उदासीन न्यूट्रल, न्यूट्रल तार का प्रयोग किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं डीसी, डीसी के टर्मिनल। तो प्यारे विद्यार्थियों, आपको पहले बताया गया है कि डीसी के टर्मिनलों में, डीसी के टर्मिनल माइनस एम प्लस दो ही बिंदु होते हैं, इसमें कोई फेज नहीं होता, कोई न्यूट्रल नहीं होता, इसमें माइनस तथा फेज दो टर्मिनल होते हैं, दो टर्मिनल होते हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, एसी में तो आर वाई बी तीन फेजों में एसी सप्लाई को विभक्त किया गया है तथा डीसी में माइनस एंड प्लस दो टर्मिनलों में विभक्त किया गया है। अब बात करते हैं डीसी उत्पादित, कि डीसी कैसे उत्पादित की जाती है, डीसी उत्पादित कैसे की जाती है, कैसे की जाती है। तो डीसी के स्रोत यानी डीसी को उत्पादित, उत्पादन किए जाने वाले स्रोतों के नाम बताने हैं। तो डीसी कहाँ कहाँ से हमें सप्लाई को, DC SUPPLY प्राप्त करते हैं, कहाँ उत्पादित होती है डीसी, कैसे उत्पादित होती है और डीसी का स्रोतों के नाम कौन कौन से हैं, तो इसका मैं नाम बताऊंगा मैं आपको। डीसी प्रथम है सेल। तो आपने पहले पढ़ा होगा कि डीसी, डीसी के, डीसी का जो उत्पादन है वो सेल से उत्पादित किया जा सकता है। तो प्रथम स्रोत है सेल, दो नंबर का स्रोत है बैटरी, बैटरी, तीन नंबर का है जनरेटर, तीन नंबर का है जनरेटर एंड इन सभी, इन सभी स्रोतों से हमें डीसी, हमें DC SUPPLY प्राप्त होती है। ठीक है, DC SUPPLY प्राप्त होती है। अब बात करते हैं एसी SUPPLY का उत्पादन, उत्पादित कैसे की जाती है। तो एसी SUPPLY है, एसी SUPPLY, AC SUPPLY के स्रोत। तो सामान्यतः, सामान्यतः AC SUPPLY अल्टरनेटर, अल्टरनेटर द्वारा उत्पादित की जाती है। तो आपको कोई पूछे कि भाई एसी जो हमारे घरों में सप्लाई आ रही है उसका उत्पादन कैसे किया जाता है, कैसे किया जाता है, तो सर्वप्रथम आपको बताना है कि DC SUPPLY है भाई वो अल्टरनेटर के द्वारा उत्पादित की जाती है। अल्टरनेटर के द्वारा, अल्टरनेटर से प्राप्त सप्लाई को स्टेप अप ट्रांसफार्मर में दिया जाता है। स्टेप अप ट्रांसफार्मर जो कि वोल्टेज को स्टेप अप करता है, यानी चाहे कोई 220 वोल्टेज हो चाहे 415 वोल्टेज हो, उसको स्टेप अप करके उसको अधिक वोल्टेज में वितरण लाइनों में दिया जाता है। वितरण लाइनों से डिस्ट्रीब्यूशन लाइनों में आता है और उससे हमारे घरों घरों के पास जो ट्रांसफार्मर लगा होता है स्टेप डाउन, तो उसके द्वारा स्टेप डाउन यानी वोल्टेज को डाउन किया जाता है, फिर हमारी घरेलू सप्लाई लाइन में दिया जाता है। तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चन उठ रहा होगा कि सर पहले तो वोल्टेज को स्टेप अप किया जाता है, फिर डाउन क्यों किया जाता है? तो हम, मैं आपको बता दूँ कि स्टेप अप इसलिए किया जाता है कि क्योंकि आज आपने, आप देख, देखे होंगे कि काफी लंबे लंबे मतलब आज आप यहाँ से कोई मोटरसाइकिल स्टार्ट कर रहे हो, यहाँ से चलेगी और आप घर तक जाओगे तो आप ये सोचोगे कि पहले तो हम इसमें तेल डाल रहे हैं फिर ये खत्म हो रहा है। तो ऐसे ही है कि यहाँ लंबे समय या लंबे लंबे यार लंबे रास्ते से होकर जो लाइन गुजरती है वो बीच में तारों में वोल्टेज खपत होती रहती है, वोल्टेज का खपन होता रहता है। तो इसलिए हम इससे स्टेप अप वोल्टेज से प्राप्त लाइनों में डालते हैं, तो बीच में जो वोल्टेज खपत होती रहती है वो, वो स्टेप अप वोल्टेज के कारण हमारे स्टेप डाउन वोल्टेज तक कितने भी वोल्टेज पहुंचे, हमें तो चाहिए 415 वोल्टेज, इसलिए हमें स्टेप वोल्टेज अप करके वितरण लाइनों में प्रवाहित करते हैं। अब बात करते हैं डीसी, डीसी से संबंधित शब्दावली, यानी डीसी में क्या-क्या होता है। डीसी, डीसी से संबंधित शब्दावली, यानी डीसी में कौन-कौन से अर्थ होते हैं, कौन-कौन से वाक्यांश होते हैं। तो सर्वप्रथम हम बात करते हैं point number one, point number one विभव की बात करते हैं। विभव आपने पहले नाम सुना होगा रोहित जी सर से, विभव क्या होता है? तो विभव की मैं आपको एक छोटी सी परिभाषा देता हूं, छोटी सी। एकांक धनावेश, यानी एक तार से, यानी एक तार से एकांक, एकांक धना, धनावेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में, को अनंत, अनंत से किसी बिंदु तक लाने में, किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य, बिंदु में लाने में किया गया कार्य विभव कहलाता है, विभव कहलाता है। तो सामान्य विभव की परिभाषा होगी कि एक बिंदु से, एक धनावेश बिंदु से, एक धनावेश बिंदु को अनंत से, मतलब कई दूर से, एक बिंदु को कई दूर से किसी बिंदु तक लाने, यानी जो सब बैटरी से सप्लाई उत्पादित हो रही है वहां से धनावेश यानी पॉजिटिव या नेगेटिव सिरे को किसी बिंदु तक लाने में, मतलब बैटरी से चलकर तार आ रहा है वहां से हम लाइन को लाते हैं तो किसी बिंदु तक, यानी जो हमारा टॉर्च है, चाहे डीसी के जो डीसी के जो उपकरण है वहां तक लाने में किया गया कार्य विभव कहलाता है। तो सामान्य भाषा यही है कि किसी बिंदु या अनंत बिंदु, धनावेश बिंदु से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विभव कहलाता है। तो हम बात करते हैं अब विभव की, प्रतीक, मात्रक, ठीक है। तो विभव यानी वोल्टेज, इसका प्रतीक प्रतीक होता है वी, यानी इसे दर्शाते हैं वी से प्रदर्शित किया जाता है। मात्रक होता है वोल्ट, मात्रक होता है वोल्ट, ठीक है। तो इसका मात्रक तो होता है वोल्ट, प्रतीक होता है वी। तो आप समझ गए होंगे कि एकांक धनावेश को अनंत, यानी एक सिरे को किसी अनंत बिंदु से किसी एक बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विभव कहलाता है। अब दूसरा, दूसरे पॉइंट का नाम आपको बताता हूं, विभवांतर। डीसी के शब्दावली में एक विभवांतर नाम का भी एक पॉइंट होता है, उसकी हम मैं परिभाषा बताऊंगा मैं आपको कि विभवांतर क्या होता है। विभवांतर, विभवांतर ये सेकंड पॉइंट हो गया हमारा डीसी शब्दावली का विभवांतर। तो विभवांतर की मैं आपको बताऊंगा कि दो बिंदुओं के बीच के अंतर को विभवांतर कहते हैं, यानी माइनस एंड प्लस के बीच के अंतर को विभवांतर कहते हैं। कि दो बिंदुओं, बिंदुओं के बीच, बीच के अंतर को, बीच के अंतर को विभवांतर कहते हैं। ठीक है, दो बिंदुओं के बीच के अंतर को विभवांतर कहते हैं। आप समझ गए होंगे कि विभवांतर किसे कहते हैं। विभवांतर उसे कहते हैं कि दो बिंदुओं के बीच के अंतर को विभवांतर कहते हैं। अब जैसे दो लड़के चल रहे हैं, उनके बीच के अंतर को विभवांतर कहते हैं। वैसे ही DC SUPPLY में माइनस एंड प्लस दोनों बी-, दोनों बिंदुओं के बीच के अंतर को विभवांतर कहते हैं। तो विभवांतर का अब बात करते हैं प्रतीक। विभवांतर का प्रतीक क्या होता है? विभवांतर के प्रतीक वी होता है। जैसे विभव का प्रतीक वी होता है, वैसे ही विभवांतर का भी प्रतीक वी होता है। वैसे ही, अ, उसका मात्रक भी, मात्रक भी वोल्ट होता है, वोल्ट है। यानी इनके दोनों का मात्रक एंड प्रतीक सेम सेम होता है। अब बात करते हैं हमें तीसरे बिंदु जो मेन पॉइंट है, यानी विद्युत वाहक बल, ईएमएफ, विद्युत वाहक बल। अब तीन नंबर की बात करते हैं हमें विद्युत वाहक बल। ठीक है, तीन नंबर का जो पॉइंट है हमारा वह है विद्युत वाहक बल, यानी विद्युत में लगने वाले बल की बात करते हैं हम। वह बल जो विद्युत धारा को एक स्थान से दूसरे स्थान तक प्रवाहित करता है विद्युत वाहक बल कहलाता है। साधारण सी है, आपको मैंने कई बार बता दिया है कि विद्युत वाहक बल क्या होता है भाई। एक जो इलेक्ट्रॉनों को एक स्थान से, जो इलेक्ट्रॉनों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक प्रवाहित करता है उससे क्या कहलाते हैं? विद्युत वाहक बल। तो इसकी परिभाषा यह हो गई कि वह बल, वह बल जो, वह बल जो एक स्थान से, एक स्थान से दूसरे स्थान, वह बल जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक प्रवाहित करता है, तक वह बल जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक धारा, यानी धारा को प्रवाहित करता है, वह क्या कहलाता है? वह विद्युत वाहक बल कहलाता है। ठीक है, यानी वह बल जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक धारा को प्रवाहित करता है, यानी किसको प्रवाहित करता है? विद्युत वाहक बल धारा को, धारा को प्रवाहित करता है, विद्युत वाहक बल कहलाता है। वह बल, वह बल जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक धारा को प्रवाहित करता है, वह विद्युत वाहक बल कहलाता है। साधारण सी परिभाषा है कि भाई वो ताकत है, वो बल है जो धारा को यहाँ से दूसरे स्थान तक, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान तक प्रवाहित करता है, उसे चलाता है, वह क्या कहलाता है? विद्युत वाहक बल कहलाती है। ओके, हम बात करते हैं विद्युत वाहक बल के प्रतीक एवं वोल्ट को, यानी प्रतीक एवं मात्रक की बात करते हैं तो इसका प्रतीक तो वही होता है ई, यानी ईएमएफ है। ईएमएफ का नाम सुना होगा, तो इसका प्रतीक तो होता है भाई ई, मात्रक होता है आपका, मात्रक है वोल्ट। वोल्ट को किससे प्रदर्शित किया जाता है? वी से। अब बात करते हैं एक छोटा सा ध्यान, मेन पॉइंट एक नोट डालना है, नोट में आप ध्यान रखना है, जैसे किसी कार्य को करते समय किसी महत्वपूर्ण बात को याद रखना है, वो नोट डालना है। ऐसे नोट में आपको लिखना है, यदि किसी परिपथ में स्विच ऑफ रहता है, यदि यदि किसी परिपथ में स्विच यानी नियंत्रण युक्ति स्विच ऑफ रहता है, ऑफ रहता है। यदि किसी परिपथ में स्विच ऑफ रहता है यानी नियंत्रण युक्ति वही बंद रहती है, यदि किसी परिपथ में स्विच ऑफ रहता है तो वहां विभवांतर का मान, अरे जहां यदि किसी परिपथ में कोई भी परिपथ मान लो, आपका बल्ब मान लो, पंखा मान लो, कोई भी परिपथ मान लो, यदि किसी परिपथ में स्विच ऑफ रहता है यानी नियंत्रण युक्ति ऑफ रहती है, वहां विभवांतर का मान, विभवांतर का मान, विभवांतर का मान का मान तो का मान तो शून्य रहता है। यानी जो विभवांतर है चलने वाला, अरे बताया नहीं क्या, विभवांतर दो बिंदुओं के बीच के अंतर का तो मान है ना शून्य रहता है, ठीक है, लेकिन विद्युत वाहक बल का मान शून्य नहीं रहता भाई। विद्युत वाहक बल का यानी विद्युत वाहक बल का मान शून्य नहीं रहता भाई, ये ध्यान रखना, शून्य नहीं रहता। यदि किसी परिपथ में स्विच ऑफ रहता है वहां विभवांतर यानी दो बिंदुओं के बीच के अंतर को क्या कहते हैं, विभवांतर। विभवांतर का मान तो शून्य रहता है क्योंकि अंतर पैदा ही नहीं होता, कोई हमारा परिपथ चल ही नहीं रहा, तो वहां तो आपका विभवांतर का मान शून्य रहता है, परंतु विद्युत वाहक बल का मान शून्य नहीं रहता, क्योंकि जो आपका विद्युत वाहक बल है, धारा एक स्थान से दूसरे स्थान तक प्रवाहित हो-, होते रहती है, उसका मान शून्य नहीं रहता। विद्युत वाहक बल का मान शून्य नहीं रहता।